शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें विर्म जानु आप्सक्राइब कैस्ट करे दो हुनु झाल रादिक व्याद व्याद को उई नई भूले व्याद का यडियोज। कर दो दो जो गुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंगए में है दिल की आवाज तुम जो गुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंजे मेरे दिल की आवाज तुम कले कट रहे हैं जुबा के लिए लगी आग गिरते मका के लिए अवाल एक ही है जहां के लिए जमी क्यों लुके आसमा के लिए कहो कुछ जुबा पर अगर नाज है कहो कुछ जुबा पर अगर नाज है जो गुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंजे मेरे दिल की आवाज तुम बार नाज है पाव के लादी के पैसे पूरे पैसे अंकल छेपाओं एजपाओं यज़गे जगड़ा ही जगड़ा यहां कोंकणी माराथी का जगड़ा वहां सिख हिंदूओं का जगड़ा वहां गोर्खा लें में ओ हर जगड़ा ही जगड़ा है कित जाए तुका है कुछ नहीं है बहुत हर जगा दंगा पसाथ कभी जबान के नाम पर कभी धरम के नाम पर अंकल हमाई लफ चार पां जाए तुका सावियो चार पां रहे बेबी के हाँ बेबी स्कूल ना ना पां यतले हनी स्कूल अग यतले हाँ हरे कित जाए तुका है चापा उंकल ओरो विसरले नू विसरले आप चार पां बेबेक हाँ सो सॉरी या सो सॉरी बेक इन रहे पोशान क्या हो गया हम प्लादेश को साब पोई पसन अप्लादेश को अरे बाप मिस्टर अरे बाप ट्रांजिस्टर क्या हुआ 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 है जब मैं विकरी पहुंचा सब कुछ नॉर्मल था अंकल पेद्रो न्यूस पेपर पर चपी दंगे फसाद की ख़बरों पर अफसोस चता रहे थे वह बरबर आ रहे थे राजनीती पर चिंतत थे और कौन-कौन थे वहां पर हरोज की तरह तीन-चार गिराग थे और प्यारी किया था वो भी यह वो भी गुड उसका बैद लुक के वो बेकरी में गया और हमारा गुड लख हेलो हेलो जोएल येस ब्रदर आइव गुड न्यूज फर यू वो बेकरी उर गया जोएल मुझे बेकरी उड़ाये जाने की न्यूज मिल गई है मैंने लियो और जेकब को जो काम दिया था उसका पुरा रिपोर्ट चाहिए बेकरी और जर्नलिस में टीप कनेक्शन है हमारे आदमी जर्नलिस पीछा कर रहे थे और वो बेकरी में घुस गया थोड़ी देर बाद बेकरी ब्लास्ट हो गया था क्या तो फिर अपना पूरा एविडेंस वो जर्नलिस के साथ खलास अब हमें कुछ डर नहीं हम अंजाने में पहली बार कालेकर ने अपनी मदद किया है कालेकर हाँ जोएल कालेकर इसी तरह के एक्टिविटीज करा करा कर सी एम की चैर घसितना चाहता है जबके मैं दुबारा एलेक्शन कराना चाहता हूं उसने प्रेस कॉंफरेंस बुलवाई है इसलिए मैंने भी प्रेस वालों को इन्वाइट कर लिया लेकिन जोएल ये न्यूस देकर तुमने मुझे बड़ा रिलाक्स कर दिया रिलाक्स ब्रदर किसी का तुम लोग कोते देख है नहीं है इस हमगामे में किसी ने तुम लोग को देका तो नहीं no पुलीस आने से पहले हम लोग निकल कर तुमने वहां भी ऑछ म μαई किसी का फेस ऐसा उपेससा नहीं देखा जो सौ Wikipedia मैंने इतनी गौर से किसी को नहीं देखा मैंने कहा ना मैं अंकल पैद्रो की बाते सुन रहा था अच्छा इतने में एक आदमी गवराट में आकर कुर्सी पर बैठ गया उसका खुलिया याद है नहीं मेरे बहार आने के बाद प्लास्ट हुआ तुम वहां थे और फिर भी कुछ काम की बाद मालूम नहीं हो रही आम सॉरी जो देखा वो बता दिया संजीव स्टेट में देशत पहलाने के लिए मराठी और कोकुणी के नाम पे कुछ लोग ये साबित करना चाहते हैं कि गवर्मेंट नका रहा है बांडूर कर साथ ये तो अब आपकी जूटी है कि इचान बीन करें तुम जैसे लोग मिलते रहे तो हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा मैं चलू वाइ सचाहरी ऐसा है कि पाव ने निकला था अच्छा और इतने सवेरे मा के जूते नहीं खाना चाहता तुम किस कॉलेजे पढ़ते हो पिता जी के देहांत के बाद मैं पढ़ ची सर चलूंग ओके नोई कन गो करें अच्छा अच्छा आज कल पाव पुलीस स्टेशन पर बिकने लगे हैं अरे जो काम सुबह पोटतर तुझे करना चाहिए था मैं और तेरी बे선 करके आ रहे हैं अरे मुझे क्या मालूम था मा मैं पाव लेन जाओंगा और मेरे निकलती ये बेकरी में ब्लास्ट हो जाएगा क्या हाँ मां किसी ने बॉम रखकर बेकरी को ब्लास्ट कर दिया और बेदरोंकर वही नहीं बलके बेकरी में बैठे बाकी लोग और एक प्यारी सी बच्ची बेदर्दी से मारे गए इसलिए मुझे पूली स्टेशन जाना पड़ा तुझे ऐसे चक्करों में पढ़ने की जरूरत ही क्या है तो क्या मैं आंख बंद करके चलाता जैसे कोई फिल्म देखकर घर चलाता है मैं पहले ही तेरे पिताजी को पूली स्टेशन में खो चुकी हूँ मा अगर मैं खुद नहीं जाता ना वो इंस्पेक्टर दीपक बंडोट कर है ना तो मुझे घर से उठा कर ले जाता दूसरों की फिकर करने से पहले अपने घर वालों की सोच चला अब अंदर चल बहुत काम पढ़ा है चला अब कली की दुरगटना को लीजिए मैं कहता हूँ उस बिचारे बेकरी वाले का दोश क्या था लेकिन उसको बली का पक्रा बना दिया गया लेकिन वो बेकरी वाला इसाई था कौंकनी था आखिर उससे क्यों हाँ तेस्तर हीचिया लोकंचित चाल है भाई जाहिरे लोग तो यही कहेंगे कि ये काम मेजॉरिटी वालों का है मैं कहता हूँ अगर मेजॉरिटी वालों पर ही दोश लादना है तो अपने ही भाई को खतम कर दो और कहो कि मेजॉरिटी वाले माइनुरिटी वालों को रहने नहीं देते चाब ये भारत अगर लोक तंत्र भी हो जाए तो आखिर भवमत तो हमारी है माइनोरिटी वालों को माइनोरिटी वालों की तरह रहना सीख लेना चाहिए हम भे भगवान इस्व को मानते हैं उनका आदर सन्मान करते है परन्तो इस कार्थ ये नहीं कि हम मराठी को हटा कर कोकरी भाषा का स्विकार कर ले और ये बात तो किसी से भी छुपी नहीं है कि जो केलेम के नेता बने फिर रहे हमारे इसाई भाईयों को हम हिंदू के खिलाब भढ़का रहे दो यू में तो से डाट मिस्टर डेनिस परेरा इर्रिस्पॉंसिबल फ़र बेकरी ब्लास्ट भी मैं कहने वाला काउन मुझसे बहतर तो आप लोग जानते हैं मेरा इतना ही कहना है कि अगर मेजॉरिटी की भाषा मराठी है तो फिर मराठी से इत्रास क्यों बट वाई वाई इंपोज यूर मराठी ओन आस क्योंकि पावर में रहने वाले पार्टी के कुछ लोग चाहते हैं कि हम क्रिश्चिन्स दप कर रहे हैं लाइक सेकंड क्लास सिटिजन्स बड़ विल लॉट अब आप ही देखिए कुछ दिन पहले की बात है एक क्रिश्चिन को बोट का लाइसंस नहीं दिया गया क्यों नहीं दिया गया इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि उसने एप्लिकेशन कौकणी में लिखी थी मराठी में नहीं इसका मतलब क्या है मतलब साफ है अब आप ही सूचिए उस बेचारे बेकरी वाले क्रिश्चन का क्या कसूर था उसने क्या भी गड़ा था सत्ताधरी पार्टी के पॉलिटिक्स में मारा गया और न्यूज ये फैला ही जा रही है कि केलिम वालों ने यानि के ऑपोजिशन वालों ने ये काम किया होगा ये भी नहीं कहते कि काम किया है हमारी पार्टी ये चाहती है नौट अल्ली आवर पार्टी जनत्ता ये चाहती है कि आसेमली डिजॉल्व हो इलेक्शन फिर से हो क्योंकि इस गवर्मेंट के हाथों स्टेट कंट्रोल नहीं हो रहा पब्लिक में डर बैड़ गया है और इस बेकरी ब्लास्ट के बाद में तो लोगों को अपने सिक्यूरिटी का कोई भरवसा ही नहीं रहा और इन सत्ताधरियों को देखो सत्ता में रहने वाले हर आदमी के साथ आठ आठ सिक्यूरिटी के मैंड चलते हैं उनके पास फॉरें के स्टेमियंस है बुलेट प्रूफ जैकेट्स डालके चलते हैं और लोगों का क्या लोगों के सिक्यूरिटी के बारे में कोई ख्याल नहीं पब्लिक का क्या वो रहे या मरे कोई जगा सेफ नहीं रही चाहे वो घर हो या होटल्स हो सिनिमा हाउसेस हो या फेरीज हो या सी बीचेस हो अरे मा छोड़ दो मा अरे मा खेले ता बैया को बाई कोर देंगे मा बैया खाब बैया अरे Ma अरे Ma क्या करें युँ अरे Ma अरे Ma अरे Ma अरे Ma इतना मत ठाग झाक तू हिसमर में स्वाल कर जाएगा अरे Ma तू भागेगा तो अच्छा नहीं होगा जातना तू भीच में अरे Ma पंदरह बीस पचीस तीस अब पचास तक तो अपने रिकॉर्ड है बटा आग करे ले आगे यह पुजिशन तो शीर शासन का भी बाप है सलीम आपकी बेकरारी का करार आ रहा है अधाब सलीम में अभी तक रोम्य जुलिट नहीं आए वो दो तो नहीं आए लेकिन हाँ वो दो लल्लू आए अपने कॉंटेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे है कुछ नहीं गल्या अफ़य। शुक्ते लेकिंट नहीं जुटेस्टेस्टेस्टेस्टी आपक तुम लव जूरी नहीं जुटेस्टेस्टेस्टूश। खूदा आikt मेरी बात मान patches दोनों भाईों में से एक भाई तो मूछ रख लो आप लो अब दोनों में किसी एक नोम उससे 50 रूपई लिए मो आणीजा लें लेई लफ बन के कितनों को बना था चोना निकालो मेरे पैसे चला लगता है अजमाल खरीने करें पैसे नहीं है ए तेरे बोले, फॉस्या काड़ी है क्या काना फुसी हो रही है औरतों की तरह कुछ नहीं मैंने बदमाशों को पैसे दिये थे वापस ले रहा हूँ दे दू दे दे भाई तू भी क्या याद करेगा विलो भाई आगा है हमारी स्टोरी के हीरो हिरोईन आज लवबड्स बड़े प्यारे लग रहे हैं आ याद, शीज लुकिंग डान क्यूट आओ लगा मश्णू आओ क्या संगीताजी पीटर साहब यह कोई ताइम है यार आने का है मैं तब को देर होगे तैयार होने में जूट बिल्कुल जूट पीटर महराज लेड़ाए जूट बोलेगा मैं तो किली देर से बिल्कुल जूट बोलेगा चलो चलो क्लास नहीं अटेंड करना गंटी बच गई गंटी नहीं घंटा तुम लोग बैठो मैं आटेंडेंस देके आता हूं तुदंदा कर क्यों मारकोस दादा अरे आओ मेरे दुकान के पहले की रात तुजब भी अपना बिजनस का बोनी करता है ना वुद्र ना दंदा पोच चलता हैं कितना चाहिए आधा तोला दे दे आधा तोला दे बस आधा तोला आज कर तुने बहुत कम कर देबाएं वों क्या एक कड़की इक जमाना चल रहा है क्या करूंगा और्व तरे नेग ग्राक का वा है पनाव मेर वैह न। चल दिव अचारी करां इंहीं हरा है और आएग्त देरा है इब देर्भर्मपनेशन बनेशन नावनन ए मल अचया है if it is triangular in shape it'll turn out to be a poisonous one the other way is to observe the scales and oh hello Deepak hello father how are you I'm fine how are you father fit as a fiddle and who is this young man Sanjeev Kamath father mm-hmm मैं से याद मिशन के लिए लाय हूं किस फाकुल्टी मैं साइंस में फादर oh then you'll be joining this batch I hope so Deepak वो बेकरी बिलास के बारे में कुछ क्लू मिला तुम्हें नहीं father यह हमारे देश के निताओं को हुआ क्या है बस एक एक दूसरे को ब्लेम करते रहते हैं कभी Christian leader Hindu leader Christians को तुमने वो political leaders का statement पड़ा यह वही leader है जो सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए इस देश को बेच सकते हैं मैं तो कहता हूं तुम जैसे नौजवानों को उटकर इन गलत leader हों से इस देश को इस टेट को बचाना है I'm sorry are you interested in politics young man father घर में इतनी problems है कि दुनिया के बारे में सोचने का तो time ही नहीं है time निकालना चाहिए Sanjeev क्योंकि इस country का future तुम ही लोगों के आतों में तो है तुम लोगों को यह जो religion यह language यह उंच नीच की दिवारों से ओठकर तुनिया के बारे में सोचना है but sometimes I I cry I pray के God इंसानों को अकल दो ताकि यह दूसरे के साथ मिलकर प्यार से रहे father आपके जैसे सोचने वाले कितने होंगे इस दुनिया में सिर्फ दो एक तुम और एक मैं what a Sanjeev के बारे मैं अभी नहीं बता सकता अच्छा तुम चाहो चाहो पिर्टसल्स मेल अच्छा ओजेगो यस मिलने आया करना अगाई मद जाना अगाना अगाई definitely definitely all right Sanjeev I hope to see you sure sir bye father maybe come in father come in oh hello deepa good morning good morning good morning where were you son father achh kal oh sorry father yes Sanjeev सब्सक्राइब करें तो कैसे आने हुआ दीपक फादर संजीफ की डेली के कुजर जाने के बाद यह कुछ नट कंप्लिट इस तुड़िए इस तुड़िए इन मनी अधर कॉलिजिस फादर आप तो जानते हैं कि आजकाल अदमिशन मिलते नहीं पिकते हैं फादर वो क्या है कि मैं मार्क शीट लाए हो जिया शो में ओके संजीफ टीपक की रिकमेंडेशन पर ऐसे स्पेशल केस में तुम्हें एडमिशन दे रहा हूं तुरे जीश सेंटर पे बुलाते तू आया नहीं क्यों नहीं आया तू मेरी मां की तव्यत खराब जाए मां की तव्यत ओ नो आम फैड़ा फो इस दिस्टरबिंग अलिमेंट्स तुम्हारी हड़ी पसली तोड़ कर उनका समझा है तूराइस कर रका स्टूरेंट्स को आई डोंट नो वाट तो दू इं लेकिन वो लड़के इस पालिश के तो नह नहीं है जब देखो बार सेगुंडे लेकर चला आता है तेपक प्लीज डू सम्थिंग इस साला बंडूर कर खड़ा है लफडा करें छोड़ी से चलबाग पादर बंडूर कर सब अके लें और वो चार मैं देख्या तूं के सकता है पॉलिस वारे ने तो सैंस लेना मुश्किल करती है कुछ छोड़े बर्सो हो गया जोड़ा एसे चलाता है जैसे अपना पाप का घर हो बहुत दिन से मेरे चाकू में जंग लगा है क्या तुम बढ़त का मड़े करना मलता है हाँ ताकि ये बार-बार भागने से छुटकारा मिल जाए चल निकल चल बगार साथ बगार बगार डार तुम आप जाए अपटर लाघ जाए जाए अपर लॉ से जाए नथे वादा का जिका ज़िए जो ऑस बगार वामैं इसकल अरफ कट नर प्रसे मऩ एपन कर दो दो जाए जाए ता सुट ज़िए अर। एके जो आखशा limiting ऱौ आखशा Been a लो आao hiç वो all आखआ जय के जितका I जज जचछा लो जड़ी का लो आखशा वो buscar कर लो आखशा algum कि लोग ज़जएिल कि उप उप लो दो दो कि जब उज कि वग जब लो आख़ भो आख़दो कि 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 अच्छा एक है कि कि अच्छ पिसा जी इस निवा नहीं कि कि सब्सक्राइब कर देपक बांदर कर मर्डर केस में कुछ आगे बढ़े हैं हाँ दोचार सस्पेक को पकड़ा तो है बटानाव हेट इस टेलीफोन कॉल्स चाहे किसी को भी पकड़ो फॉरन फोन आने लग जाएंगे ज़रा ख्याल रखिए मेरा आदमी है अच्छा फोन किस ने किया था मैं 32 दातों में एक जबान हूं कालेकर साब यह तो बताईए आखिर आपने पकड़ा किस किस को वोई सैबी लियो जैकब और राउडीज मुझे भी यहीं उम्मेद थी और मैं यह भी जान गया प्रोन किस ने किया था लेकिन ब्रद वो पतर हूं हुँआ है इसलिए तुन्हारा बेल हो गया ना वह वे बेल तर जालें पून केस तर चालू असा चलेंगा अच्छ पोलिस आफिसर को मारने से पहले ये सोचना था ये तो अच्छा हुआ कि तुम सस्पेक्ट करके पकड़े गए तुम्हें चुड़ाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ा मालूम है वो इंस्पेक्टर बंदोतकर हम लोग को बहुत सताता था तो उसे जान से नहीं मारना था देखा नहीं वो तो मर गया लेकिन सारी पुलीस अलर्ट हो गई सभी तेरी वज़े से मेरा तीस लाग का माल पकड़ा गया और परेशानी अलग हुई समझे जोएल अगली कंसाइनमेंट आने से पहले मुझे हर तरह का साटिस्फेक्शन चाहिए डू यू अंडर्साइंड येस ब्रोदर साभी तुम अपना सारा ध्यान कॉलेज के एलेक्शन पे लगाओ तुम्हारा केस अस सून अस पॉसिबल फिनिश करा दूँगा थैंक्यू पत्रों कालिज की आप फिकर मत करो ओफो स्टॉपिट हद होगे करॉप्शन की साभी सुवर बेल पे चुट किया सुना है उसकी बहुत पहचान है एक फोन किया और बस तुम्हारे डैडी को चाहिए कि ऐसे लोगों को बचाने जो आए उनकी बात ओफिसर्स को ना सुनने दे अगर सगीता के डैडी अब इस अज़ीद अगरिंस अगरिंस तुम्हार जो अगरिंस आएविटनस आगिंस श्वट अगरिंस सभी को तो सिर्फ आज़े सस्पेक्ट परका लाये लोने संगीता वहा जो लड़का बैठा है वही बांदोड करके साथ था ना जिस तेन उसका मुडर वा लगता तो वही चे हाँ हाई, you are the new student? yeah, my name is Peter Samuel Sanjeev Kamath अकेले बैठेयो, so why don't you join us? sure, friends come along hey guys everybody meet Sanjeev Kamath Sanjeev, this is Salim Hi this is Sangeetha Hello this is Fawzia Carlton Love and Kush Welcome aboard Thanks उस दिन तुमने साभी को चाकु मारते हुए देखा? चाकु मारते हुए नहीं यही तुमने ब्यान दिया ता और साभी और उसकी ग्यांग पकड़ी गई? जो देखा था वो बता दिया और फिर भी साभ चूप गया बट Sanjeev तुम्हे इसे लोगों से उलजना नहीं चाहिए दीपक बांडोड कर जैसा शरीफ और इमानदार पुलीस आफिसर मार दिया जाए और मैं खामोश रहूँ आखर क्यों? क्या कसूफ था उसका? सिर्फ इतना क्यों समाज में गंगी फैलाने वालों के खिलाफ था यह परदाश नहीं कर सकता सथीन आप रहें सब 2 सब 3 कि सब 2 तुम लोग भागल मत बनियार सबर्द़स्ति तूवी तुमने मेरे खिलाफ स्टेटमेंट क्यूं दिया अफसोस तो इस बात का है मैं वक्त पे नहीं पहुंच सका वर्ना वर्ना क्या वर्ना तेरी बेल नहीं होती वर्ना तुझे भी बंडो जो पहुंचा दूंगा अपनी शकल देखिये तुने शिशे में अग्राप है अग्राप और अगे दे तेरी तो अग्राप यह मत समझना तुम लोग के संजीव बखेला है चल संजीव साबी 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 जवानी के दिन है प्यार किये जा खुशी हो या गम हो यार जीए जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जब बोजवानी के दिन है सकनों की सारे राते मस्ती के सारे दिन है और जवानी की रंगिनिया सकनों की सारे राते मस्ती के सारे दिन है और जवानी के रंगिनिया कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा ओ जवानी के दिन है अपनों से है दिल लगी घैरों से है दोस्ती अनोखा ये अपना जहाँ ये प्यार का जहाँ यहाँ प्यार किये जा ओ जवानी के दिन है प्यार किये जा खुशी हो या घम हो यार जिये जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा ओ जवानी के दिन है जवानी के दिन है जवानी के दिन है जवानी के दिन है किया संजीव पिकनिक में मज़ा है के नहीं आयर बहुत मज़ाया कालूज में आने अने से पहले मैं कुछ और ही सोचता था ना जाने कैसे लोग मिलेंगे दोस्त पनेंगे या नहीं यार तुछ से एक बार मिलने के बाद कोई भी बार-बार मिलना चाहेगा मुझे तो ऐसा ल मुझे रास्ते में कहीं उतार देना आपस में चला जाओं अब हम इतने बुरी तो नहीं क्या आपको घर तक न छोड़ें बातों बातों में आगे ना निकल जाना यहां से लेफटन लेलो पीटर महराज आपका घर में अच्छी तरह जान दूँग और यहां से राइड बाइ और राइड संगीता लवकुष को फोन कर देना कल मेरी मोटरसाइकल कॉलिज लिया है ओके संजीफ बाई ओके लाई अब आप आगयानी की तकलीफ करेंगे हम शुर्ट दश्वाइन सब बिचन कॉर्टुबान मा का बोरिंग लागुनान आप अब टोटली फट अप इद फिट अभी अभी बांडोडगर का केस फिनिश नहीं हुआ और बुल की तरह सिंग मारने चला उस लड़के को क्या नाम है उसका संजीफ कामत राइट संजीव कामत लेकि संजीव कालेकर का आदमी है तो वो खुलकर सामने आ गया है नो ब्रदर वो संजीफ कालेकर का आदमी नहीं पंदोत्कर का आदमी है वो पलीस वाला जिसे सैवीने सुला दिया था उसी ने तो कॉलिज में ड्मिशन दिलाया है इट मीन्स संजीव के पुलिस के साथ कुछ न कुछ रिलेशन्स है चॉयल उसे चेक करना बहुत जरूरी है और उस सुर साबी से कह दो अगर एक भी पुलिस के सावर बना तो मेरे लिए उसे बचाना डिफिकल्ट हो जाएगा मा सो रही है हां खाना खाओगे हां बहुत भूख लगी है अब बहुत लाटेओ हिटागे अमचेयदा यमों में बनाा किये था यह सुछ इसे खाना नहीं मैं देना बाग बाग देखती हूं बाग किदर जाता乾 अब यहाने की जरूरत नहीं है तुझे अरे शिल्पी तू यह सब क्यों करती है मा ने अगर देख लिया तू मेरे लिए खाना और कंबल लेकर आई है वो तुझे कच्छा चबा जाएगी वह पिछले जनम में जरूर राक्षिशनी रही होगी धत कोई मा के लिए ऐसा कहता है तो नहीं लेकिन कोई मा भी ऐसी नहीं होती जो अपने एक लोते बेटे को ठंडी रात में घर से भाहर निकाल दे उसने तुम्हें निकाला नहीं तुम तो खुद भाग कर आये हो घर से व हंती तुम को मालूम है फए जब तुम नहीं होते मा तुमारे स्वाब में किसी के निन सोचते हैं थोकरी ऑसे मङश्त वुका देती और देतی आ होगे और जैसे मैं घर आता हूं वो म्यान से तल्वार निकालती है जैसे की उसके सपने चुरा कर ले जाऊंगा नहीं बहीं अगर आइसा होता, तो क्या मा मुझे भेजती हैं खाना दे कर? क्या? ये खाना मा ने बेजा है? और ये कंबल भी बेजा है? ठत! खाने का मजा ही खतम हो गया. मैं तो सोच रहा था, तू मा से चोरी छुपे खाना लेकर आई होकी. इसलिए खाना तीखा लग रहा था अब तो खाने का मजा ही फुस हो गया ओ भाईया अच्छा अच्छा जल्दी दे फंडा हो जागा खाना पकड़ इसे खाईगी यह ले मजा आ गया संजीव ने सावी की छुटी कर दी यह तो होना ही था बहुत मसाया देखो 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 चर्सी सुटा बना रहा है चलीम तु यह बुरी आधत नहीं छोड़ेगा छोड़ दी यार छोड़ तू चरस और ब्राउन शुगर से अपनी जिंदगी क्यों तबाह कर रहा है यह चीजें दीमक बनके तेरी जिंदगी को खा जाएंगी तू अपने माबाप का इतलोता बेटा है तुझे इतना भी खायल नहीं बंद कर यार यह अपना तू लेक्चर लेक्चर ठीक है यार मैं वादा करता हूं आज के बाद नेवर अरे छोड़ यार तू हर दिन यही क और तुम फिर भी अगर फॉजिया यहां होती तो कितनी शर्मिंदा होती मैं वादा करता हूं संगीता कि फॉजिया और तुम लोगों के लिए मैं आज से यह पीना छोड़ दूंगा आई प्रामिस यू तो इसी खुशी में हम तुम्हें खुश करते हैं सूता मारो सूता सूता लगाओ यारो लो एक दूजे का जूता जुड़ जाएगा दिल जतूता मारो सूता लगाओ यारो लो एक दूजे का जूता जुड़ जाएगा दिल जतूता मारो सूता मारो सूता लाल परी से काली गोली से नजरे मिलाओ सिगरट को मारो गोली चिलमे भरके उडाओ हम तो नशे में लेकिन घरवालो का भाग भूता जुड़ जाएगा दिल जो तूता मारो सूता सूता लगाओ यारो लो एक दूजे का जूता उड़ जाएगा दिल जो तूता मारो सूता हो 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 इरा किया इरानी करने दो उनको लडाई इरा किया इरानी करने दो उनको लडाई धुनकी में तूना यारो करना किसी से लडाई उनको क्या मतलब किसने सोने की चिडिया को लूटा सूते ने हाएर नूटा मारो सूता सूता लगाओ यारो लो एक दूजे का जूता जुड़ जाएगा दिल जो तूता मरतूता संजीव प्लीज लिसन टू मी नहीं यार यह इलेक्शन एलेक्शन मेरे बस का काम नहीं तू क्यों नहीं खड़ा हो जाता तू हीरो बन गया है यार अन्दर अन्दर से सब लोग बहुत खुश है कि एक तू आया सभी की बिटाई करने वाला इसलिए तू इलेक्शन जीते ही जीते और हम सबका भी यह ख्याल है यार नहीं तू मेरी मा को नहीं जानता मैं जो कुछ भी करता हूं वो मुझे डांट देती है यार तू अगर हा कालेकर से मिला था कालेकर हां तुम नहीं जानते उनको नहीं अरे वही अपनी संगीता के डैडी है मिस्टर शंशांक कालेकर मराठी सिवासंग के सेग्रेटरी है और इस इलाके के मले भी वो तूम से मिलना चाहते थे मुझ से फादर हाँ वो सब खबर रखते हैं उन्हें और सेभी के जगड़े के बारे में कह रहे थे कि मैं ऐसे लड़के से मिलना चाहता हूँ और फादर ये न्यूज ऐसे हो गई ही जैसे कि मैं मून टो पांच गया हूँ थेंक्स टु यू अब सेभी से कोई नहीं टेरेगा तुम ऐसा करो मिस्टर कालेकर से मिल ही लो फादर मैं आज ही मिलता हूँ उनसे गुड़ अच्छन फादर येस सर बास पुरशत्तम अपोजिशन लेडर्स के मिटिंग जो तुन्हे भंग कराई मजा आ गया सुना है सब सर पेर रखकर भाग गये यह सवाब का आशिरवादा दादा साइब अरे नाई वेड़या यह सगलित तुझी कमाल है दादा साइब मुझे आप से एक रह ले नहीं हाँ बोल बोल याद है अपने एरिया में एक होडर प्रजेक्ट की बात की थी मैंने हाँ रखता है पुर्शुत्तम सुन अपने आद मिले जा मकान को आग लगा दे वाकी आगे का सब मैं सबालता हूं तादा साइब अब मैं बेफिक्र हो गया साइब संजीव साब आये संजीव कामत हम हां तुम्हें सकरो उससे स्विमिंग पूल पर बिठाओ मैं आया हाई संजीव हाई संगीता तुम कॉलेज नहीं गई आज नहीं गई तुम कैसे आए तुम्हारे डैडी ने बुलाया था लॉकर ने काहा हूँ मीटिंग में है अहां उन्हें ने कहा कि पूल सेट पर जाकर बैठ जाओ बैठो मैं अब भी आए कि अगर तुम क्यों नहीं मेरा मतलब है तुम समझ गया ना उसकी बात अलग है चुनाव में भाशन देने पड़ते हैं और मेरे घर में भाशन सिर्फ मेरी मा देती है और हमारे घर में मेरे डैडी क्या बुर्रे चल रहे हैं हमारी कुछ नहीं डैडी यह संजीव कामर अचा मैं चेंज करके आती हूं और संजीव तुम जाना नहीं अगर संगीदा अगर चाह पाथ हो तुझा संजीव साथी हो डैडी सुनाओ वेड़े कैसी पड़ा ही चल रही तुम्हारी ठीक चल रही है सर मैं तुम्हारे प्रिंसिपाल से कली मिला था अरे भी बहुत तारीब कर रहे थे हो तुम्हारी सैभी को जो तुमने सबक सिखाया सर वो तो यूही उलज पड़ा था बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा किया तुम्हें बहुत गुंडा गर्दी पर उतर आया था वो अब सुना है तुमने इलेक्शन में हिस्सा लेने से इंकार कर दिया आपको कैसे मालूम है सर अरवे तुम्हें पता नहीं हमारी जासुस तुम्हारे साथ पड़ती है ओ डाड़ी हाँ संजू तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया सर मुझे राजनीती से कोई लगाद नहीं और ना लीडर बने की कोई इच्छा है कभी कभी दूसरों की भलाई के लिए अपनी इच्छा है बदलनी पड़ती है तुम्हें मारूम नहीं तुम कॉलेज में कितने पॉप तो वो तुम हो तुम मेरी बेटी हो तुम्हें फोर्स करना भी नहीं आता अर भी जरा अच्छी तरह जरा प्यार से कहो हाँ ओके डादी संजीव खामत जी मैं आपसे हाथ जोड़ कर विंती करती हूँ क्या आप एलेक्ष्ण में खड़े होकर साभी जिसे गुंडे से हमारे कॉलेज को बचा ले प्लीज कि दो अच्छा के पीज खुला मैदान वहां जाओ यू चल जाना पास्टर्ड चल बस पास्टर्ड यू जा रहो बैस जा रहा है आपके जाले है जाओ पिफर आपके मैस अफिकर आओ बैगन को रहे कि अच्छा है यार तुम्हारा माल कम जलाने करें कि जादा जला यार तुड़ा जल पस ले ले यार इसी बात पेक पफ और ले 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 तु कहता है तुम्हे ले लूँगा लेकन अब इसके बात तु मुझे फोर्स नहीं करना है गुड़ बोई प्लीज ले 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 क्या ज़री कुल्वा तुम्हार को ज़िए विज ले लिए लेकन अब बात पर तुम्हारे दोस्त जी बेलांग तुम्हारे दोस्त जी लोंग तु इस इसंस्टिशन वजे इनके अर्डियनेटी गड्स एकने फादर्य यह मेरे साथ हाए मुझे मिलने आए तुम्हें मिलने आए जी कॉलेज के वक्त तुम्हें यहां पर मिलने आए इनसे को तुम्हें बार जाके मिलें बट फादर आफ मैं कुछ नी सुनना चाहता हूं तुम लोग यू आउट चल रहे आउट बट फादर आउट आउट इसेड चल रहे है आउट और यह लोग और तुम करके रहे हैं यहां पर कुछ नहीं हम लोग तो सिरफ इदर सिग्रेट पी रहे थे फादर चुपके देखो सलीम तुम्हें अच्छे लड़के हो अच्छी फैमिली के हो क्यों तुम अपनी लाइफ इस नशे में बरबाद कर रहे हैं आगे से नहीं करूंगा तुम अभी से लड़कर आने लगे आगे जाके पता नहीं तुम्हारा क्या हलोगा आख चला कैफू मैं सबस्के जानी मैं तुम्हें बहुत ठर्म कारता हूं था प्यार क्राइम रें पहुत कहने के कोशिशश भी की आstorm अपने से बना इनी तुम्हारे सामने मैं बोले नहीं पाता हूं कि यह पता नहीं तुम समझोगी कभी यह नहीं है यह ददा लब यू बेरी मच फाशियर लब यू यू अ इस नहीं आके मेरे सपनों को बिख रादिया कि नियुक्त तेरा बाप अरे मार्कोस तुम यह ले यार तू भी एक कश मानने यार चाल हट मैं कश लेने नहीं तुछ से ये पूछने आया हूं कि फादर मार्यो को अपन लोगों के बारे में क्या क्या बताया बहुत पादर मार्यो वो समझता है कि नशा बहुत पूरी चीज है मगर उसे क्या पता कि मैं नशार के बाद फाउज आके कि इतना करीब आ जयता हूँ आप तुछे उससे किता तूर कर देता है । बोल सले नहीं, नहीं बलुगा, नहीं बलुगा याद रख अगर तुने किसी को बताया कि ट्रक्स के सप्लाई हम करते हैं याद रख शर्सी, याद रख तेरी फौजिया तुझे कभी नहीं मिलेगी कोई आ रहा है, चलो सलीम, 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 सलीम सलीम, यह कौन लोग थे, सलीम मैं कुछ नहीं बताऊंगा, मैं कुछ नहीं ठीक, ठीक, चलो टैरी, संजीव आया है, नमस्ते सर आओ, संजीव, बैठो थेंक्यू, हाई हाई सर मैं सलीम के बारे में यह बड़ी गंबिर बात है, संजीव मैं जानता हूँ यह किस ग्रूप का काम है कॉलेज में ड्रक्स के धंदे कौन चला रहा है सर अगर आप जानते हैं, तो उने पकड़ाते क्यों नहीं यह एक मजबूरी है, यह जो ड्रक्स का रैकेट है वो जोईल फर्नांडिस का है और उसे डेनिस परेरा का प्रोटेक्शन है और वो डेनिस परेरा जो आजकल केलम यानि कोकणी लाबी का नेता बरा है इसलिए गौर्नमेंट इस समय इस पोजिशन में नहीं है कि उससे छेड़े इस इस ट्रैजिडी आप डिमाकरसी मैं बॉइ यह कैसी डिमाकरसी है, यह कैसी सरकार है सिर्फ इसलिए कि कोई स्मगलर या कोई ड्रक्ट्राफिकर किसी एक लाबी का नेता है उसे छूट दी जा रही है, वो मनमाई कर रहा है जबाकरसी मैं तो आज भी त्याग पत्र देने के लिए तयार हूँ लेकिन क्या सिर्फ मेरे त्याग पत्र देने से समझ से हाल हो जाएगी नहीं कुरसी छोड़कर हमें आज जो कुछ करना है वो भी करनी पाएंगे बगैर सत्ता के कुछ भी करना नामुम्कीन है इस संगर्श में हम सब को शामिल होना पड़ेगा लेकिन दुरभाक की बात तो यह है कि आज की युवा पिड़ी इससे कत्रा रही है कि आज देश की राजनीति की लिए कॉलेज़ इलेक्शन भी उतने महत्व पूर्ण है कि डैडी कॉलेज इलेक्शन का राजनीति से क्या लेना है देना यहीं तो बात को समझ ना है वेटी आजकल देश भर में इतने यह युवा दल हुए है वह इसलिए आजकल कॉलेज में गुंडागर्दी करके अलग-अलग राजनीतिक डल अपने अपने लोगों कुछ चुन कर ला रहे सैभी जैसे गुंडे विद्यार्धियों के नेता बने फिरते रहे थे और संजीव जैसे यूवक जिन में इन गुंडों से टकरानी की ताकत है जिन में पचाडनी की ताकत है वो इलेक्शन से कत्रा रहे नए सर मैं कत्रा नहीं रहा हूँ इलेक्शन से ज्यादा मैं इन गुंडों और ड्रग डीलर्स ने पटना ज़रूरी समझता हूँ इसलिए तो तुम्हारा कॉलेज इलेक्शन जीतना बहुत ज़रूरी है तुम्हारा कॉलेज परेरा जैसे दुश्मनों के हाथ मत जाने दू अगर तुम चाहो अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तयार हूँ ठीक है सर मैं अपना फैसला बदलता हूँ माइलेक्शन लड़ूगा कॉलेज से गंदगी हटाने के लिए माइलेक्शन लड़ूगा सैबी से कॉलेज स्टूडन्स कब तक डरेंगे उन लोग को तो संजीव कामत का पूरा सपोर्ट मिला है कि कॉलेज मेरा है अब उनका ही जोर चलेगा और अगर किसी ने गड़बट की कुछ लोगों ने सलीम को पीट दिया और हम कुछ न करें क्या करें सलीम ने कुछ बताया हमें वो तो खुछ चुबा रहा और हम लोगों से पूछते भिरे किस ने मारा यूमींटि से इलेक्श सलीम से बढ़कर हो गए हाँ वरना कॉलेज अपने हाथों से गया साल भर के लिए यह क्या हो रहा है संजीव के सब बदले का भूत सवार है सलीम की बिटाय करने वालों की तलाश है से इलेक्शन की तो फिकर ही निये से संजीव चीक ही तो कह रहा है हमें मालूम तो करना चा कि जोल फनांडेस साभी के जरी है फिर जाईए लड़कर फैसला कीजिए वो जो मारधार करता है न आप भी वही जाकर कीजिए मुझे इलेक्शन से कोई मतलब नहीं है अरे जाने दो मैं तो पहले इलेक्शन लड़ने के लिए तयार नहीं था मैं अब भी इलेक्शन से वि किवाल खरा हो गया लेकिन इन लोग लड़े क्यों याद है उस दिन मार्कोस ने मेरे चोकरों के साथ सलीम की ठुकाई की थी जिसे तुम मिस्तेक बोला था उसका अब फाइदा हुआ संजीव बोलता है आप उनसे लड़ो सलीम के वास्ते और पीटर बोलता है पहले इलेक् कर रहे हैं तो आगे जाकर इन लोग क्या करेंगे संजीव आजकल कालेकर का घर बहुत जाता है कहीं उसका चकर उसकी छोकरी के साथ तो नहीं नॉट टॉल संगीता का चकर तो पीटर के साथ चल रहा है एक क्रिष्टियन छोकरा और हिंदू छोकरी अब हम पीटर को अपनी तरफ खीचने का कोशिश करेंगा इतना नाराज होने की क्या बात मान जाओ अब मान भी जाओ यार देखो मैं हिंदी फिल्म हेरोएन की तरह तुम्हारे पीछे पीछे गाना गाते नहीं होंगी कि किस इशार में खूब कहा है क्या मजा बार बार मिलता है तुम्हें हमसेह रूट जाने में रूटने में लगती दो घडियां मनाने में उमर कट जायेकी मनाने में वाया रुच पीजर जब से तंहारी संजीव तुम ने तो मुस्कोराना ही चोड़ दिया है। मेरे सामने संजीव का नाम मतलो तुम. अरे, दोस्ते हो हमारा साथ ही है। और फिर तुम ही ने तो ऊसे सावी के सामने खड़ा होने पर मजबूर किया। और अब जकर्दूर का… लड़ जगड़ के थोड़ी ना और फिर सुचो इस बात का इलेक्शन पर भी आसे पर सकता है जिस तरह अभी समझा रही हो वहां नहीं समझा सकती थी वहां तो तुम संजीव की तरफदारी करी थी मेरी नहीं अच्छा जी अब बात समझ में आई संजीव का साथ देने से तुम्हें जलन हो रही थी इसका मतलब तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो और हर आशिक की तरह यहीं चाहते हो कि तुम्हारी मैं बूबा सिर्फ तुम्हारी तरफदारी करें चाहे बात सही हो या गलत नहीं बा तुम्हाराज हो मैं तुम्हें बता दूं पीटर कि मैंने अगर किसी से भी प्यार किया है तो सिर्फ तुम्हारे चेहरे की मुस्कराहट ही मेरे संदगी है अरे तुम तो इमोशनलों गई हो मैं मानता हूं कि संजीव की तरफ बोलते वे मुझे बुरा जरू लगा लेकिन तुम्हारे प्यार पर शक्त ना कभी किया है ना करूंदा आल आल आप अप अब तो नाराज की हम देशां के देखा था हम? हाँ और संजीव से? देखो, अब इसके बारे में बात ना करूँ मुझे सोचने का मुखा गए सोचो बाद सोचो लेकिन सोचने में मेरा बत्री नीब हो जाना संगीता मैं अपनी हर चीज़ भू सकता हूँ लेकिन तुमारे जिंदगी से जुड़ी कोई चीज़ कभी नहीं भू सकता हूँ कल मिलेंगे अब बाइ पीटर सेम्यूर जोल फर्नेंडस नाइस मिलिंग यह लेकिन इस तरह गाड़ी रोपने का क्या मतलब हुआ हां? तुम मेरा क्रिष्टियन ब्रदर है तुमको कुछ समझाने का है क्या? तुम कालेकर का लड़की से लव करता है गुड उसको क्रिष्टियन रिलिजिन में लाएगा बेरी गुड यह मेरा पर्सनल मामला है और मैं इसमें किसी को इंटर्फियर कनने का राइट नहीं देता है चलो पर्सनल लाइफ में कुछ नहीं बोलता लेकिन कॉलेज लाइफ में बोल सकता है तुम संजीव से लड़ाई किया फिर से गुड क्योंकि अब क्रिश्चिन और क्रिश्चिन दोनों मिलके वो हिंदू को हटा सकता है तुम्हारा लेक्चा खतम हुआ हाँ अगर तुम अपन का मतलब समझा तो मतलब भी समझ गया और तुम लोगों को भी हम स्टूडेंस को बाहर की पॉलिटिक से कोई मतलब नहीं एन नमबर टू हम ना हिंदू है ना मुसल्मान ना क्रिश्चिन है हम दोस्त है समझे धरम मजभ और रिलिजिन की नाम पर हम स्टूडेंस को भढ़काने से तुमको कुछ नहीं मिलने वाला तब तुम मेरा याद करोगे लिटल ब्रदर तुम याद करोगे तुम्हारे सेजेशन का थैंक्स ओके अप यौर्स मैन अब आफ्टनून बोईस अब आफ्टनून बोईस इलेक्शन की तैयारियां हो गई हाँ फादर कल बोटी है संजीब मैंने सुना है तुम्हारा कुछ पीटर के साथ में जगड़ा हुआ है देखो सन यह अच्छा नहीं है ना तुम्हारे लिए ना इस ग्रूप के लिए फादर खास कोई बात नि बस एक छोटी सी मिसंदेस्टनिंग होई थी छोटी सी चिंगारी को लोग हवा देकर अग बना देते हैं अगर तुम आपस में लड़ते रहे तो ऑपोजिशन बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगी फादर हमने तो इन दोनों को बहुत समझाया लेकिन ये लोग मानते ही नहीं नहीं मानते है तो मैं पीटर को समझाता हूं कहा है पीटर वो तो आ जाया नहीं और सं मैंने हापी रिटरंस अप देश संगिता थैंक यू करने के बाद आना था मैडम एक गुरू ने कहा है कि पार्टी में लेट आने से इंपॉर्टन्स ज्यादा मिलती है आहां आज आप तो कुछ प्रामिस किया था मैंने प्रामिस किया था अच्छा जैसे कुछ याद ही नह कर दो मैं मानती हूं मैंने प्रामिस किया था लेकिन यहां क्यों और यह लो यह दो नहां आगए ओन नौ और हम तुम्हें मुबारक बात देंगे किस बात की अरे इलेक्शन जीतने की तुम्हें पुरा परोसा है हां और मेरा यकीन कभी नहीं तूटता एंगे सर्फिए जीतने तुम्हें तुम्हें नहीं पुलाया था लेकन हम आगए विड़ाओ इंनुटता विड़ाओओ झाण की मूदीनमिल गोई ।कि नहीं था नहीं था नहीं दूटता कि दूट। नों आपके नहीं धररक सकत Duchoke, इसे दो पीजय कूँ एज जयुशे cognitive उन्हक्रादर इस पाटी में गुझा जोनरों कि देखे ये आग इलाग घडी जैसे एक दूसरे कुछ तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रहू हूँ मैं तुम्हारी पार्टी में आया था कि शायद इन दोनों को मिलूँगा यहां पर और कुछ समझा सब्सक्राइब तू सम्धिंग फादर पर्ना पार्टी में मज़ा नहीं आएगा ठीक है तुम संजीव को समझाओ मैं पीटर को समझादो ओके पीटर को समझादो तूम्हारी एलेक्शन के बारे में क्या रहा है आई रों लो फादर क्यों तुम्ही ने तो संजीव को जेनरल सेकरेटरी के पोस के लिए ख़डा किया और तुम ही कह रहे हो कि इंट्रेस्ट नहीं है तुम्हें फादर वो अपने आप को बहुत समार्ट समझता है ऐसा नहीं है सन अब जैसे तुम उसके बारे में सोचते हो वो तुम्हारे बारे में यही सोचता होगा पीटर का दिल बहुत नर्म है, तुम एक बार हलो कहोगे, वो तुम्हें गले लगा लेगा, क्या आज इस खुशी के मौके पर तुम उससे दोस्ती नहीं करोगे? मेरा इस पार्टी में आने का मकसद एक ही था, पीटर कि मैं तुम्हें और संजीव को मिला सकूँ, अब तुम्हारे मिल जाने की ख़बर देखना, कल सैवी के लिए कॉलेज में धमाका होने वाला है, अब आज़ाओ अरे बोईस क्या एक दूसरी की शगल ही देखते रहोगे, काथ सुबह देख लेना, अपने दिनों को मिलाओ, या फिर से इंट्रिदूस कर रहाओ, एक मिनट, एक मिनट, प्लीज, इस काम की इजाजद आप बंदे सलीम करें, अल्यों सन, थैंक्यू, पीटर सैम्यल, नैश Come on, smile. Sanjeev Kamath, हमारे होने वाले General Secretary. I present the two of you, Peter Samuel, Sanjeev Kamath. Come on. Good. Good. झालज दिवसे अफ कम थैनल, य कम दोटसे हो। इज में पहुआर याफारा जिवल ऐीङ्अ हारा जाफ corr दाल झालज आउर ठानल, य हुआरा है अ.. थे warmे on aard, शॉआ में दूारा है तुम आभी वोट डाल की किया ना नहीं मैं तो सब्सक्राइब कर चीटिंग नहीं चानेगा यहां पर कॉलिज का एलेक्षिन नहीं है को इससे एलेक्षिन नहीं कॉलिज स्टाफ को कॉलिज इलेक्षिन में बोलने का कोई हक नहीं है और अगर तुम्हे लिस्ट देखने का है ना ऐस वास्ते से नहीं आया हूँ स्टूडेंस को जो लेक्षिर आप सुना रहे थे हों मैंने सुन लिया है अब प्रिंसिपल से मैं आपका कंप्लेंड करूँगा यू केंगो एंड दू वाट यू लाइक ओके चल लेक्षिन मैं तो इस काबल नहीं था लेकिन आप सबने मुझे जो पोस्त दी जो इजट दी वहबबत दी उसके लिए थैंक्स कहने के लिए मेरे पास कोई वोट्स नहीं है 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 फ्रेंड्स दो दिन के बाद ब्रेकड़न कंपटिशन फाइनल्स हैं जैसा कि आप जानते हैं हमारे कॉलिज से लाव कुछ भाग लेंगे मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है कि आप सब वहां पहुंचे और हमारी कॉलिज टीम को च्यार करें तुका होड़ी मिजा साल कि तूज जीकत लो मुण अफॉल्स प्राइड हुआ है यू आर गॉंग तो वें लेकिन क्या हुआ संजीव ने सारा यूनियन कैप्चिर कर लिया और तुम देखते रहे अगर इसी कॉलिज से कॉलिज हमारे हाथ से निकलते रहना तो हमारा बिजनेस डेड हो जाएगा डेड अरे किस चीज की किस चीज की कमी है तुम लोगों को ब्रॉदर हम बोलता है संजीव कोई हटा दो रास्ते से मिस्टेक मिस्टीक मिस्टेक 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 जोय ल अभी वो टाइम नहीं बात रहों वawaysरमारियों ने सारी में बड़त कर दी आन्ड Esse का अधर ये काम इलेक्षिन से पहले होता तो मैं हारता ने तुम्हें सिर्फ कॉलेज की पड़ी है मुझे सारे स्टेट की पड़ी है क्योंकि मैं अपना बिजनेस और लीडर्शिप ओल्ड कर सकूं और इसलिए फादर मारियो को फिनिश करना बहुत जरूरी है पन सर्फ फादर मारिय इसको भी सूली पे चड़ा दिया और यह कि अगार को सकतलों इसके भी दो रिजन है कि पहला कि सैप्वी का कॉलेश फंक्शन में होना बहुत इंपॉर्टेंट है कि दूसरा फादर मारियो मार्कोस से टॉलेट में मिल चुका है मार्कोस फादर के पास कनफेशन के लिए जाएगा फादर ना नहीं बोल सकेगा और कनफेशन बॉक्स से फादर मारियो सीधा हेवन चला जाए दूसरा लोग सोचेगा यह काम हिंदू का है क्योंकि क्रिश्चन अपने फादर को कभी मार नहीं सकता कुछी इंग फादर कुछे कन्फिशन देना है फादर अभी प्लीज फादर अपने जो मुझे कॉलिज के टॉलिट में कहा था वास्तक मेरे दिल में गुटन सी पैदा कर रही है और मैं उसी के बारे में कंफेस करना चाहता हूँ लेकिन मैं तो अपने स्टूण्स क्या है कि मैं उनके डांस कॉंपेटिशन में आऊंगा तुम्हें काम करो कट सुब आज यसाथ बाल यस बढ़ इस बढ़ लीच्टने मैं लेड्र चॉटनी और नष्टने वेल्ड़िट जिल में नप्रज अपने अवाल सब्साट बुटने अजलेग्ड़ाउंड ट्रफी इंस प्टने सिर्श्वाश्य प्र इंस स्ट्ट्टेश्ट थैंस थैंस अप्रश्ट इ इस्ते विजिन्ग अब्स्ट प्ट प्ट तन सेविस चलेज अपत्माप्टश प्रॉब टॉब तॉब एफ तॉब रज़ गुटब एफ, तॉब एफ, बढू एफ, बढू तॉब एफ, यज़ को जो हुआ इफ, तॉब एफ, तॉब एफ, यज़ ख वाओ, इब। in fact he is a special entryThis little fellow comes from a school called Shardomundur I present to you a very sweet bundle of talent Anuj! give him a big hand ladies gentlemen, come on! It's time to present to you the last contestant of this evening, the one and only Synchronous Twins, the Twins who are a poetry in motion. They are a poetry in synchrony. I present to you the one and only Love & Kush! . . झाल झाल ये चुपचाप बरदाश्ट करना है चुर। खुद अपनी नदर से उतरना है चुर। अहो ये की दुश्मन से धरना है चुर। बिना कुछ कहे खुट के मरना है चुर। मरना भी जीने का अंदाज है। गुजे बही दिल की आवाज है तो गुजे मेरे दिल की आवाज तू तो गुजे बही दिल की आवाज है तो गुजे मेरे दिल की आवाज तू अरमिश्वर मृतात में जात में आवाज शान्ति रहाज है। कि सज्जू कि चलो बेटे कि सज्जू कि बेटे हर अच्छे आदमी को फादर मारियो के मर्डर की केस में बहुत अपसूस है और तुम तो ज्यादा करीब थे उनके तुम्हारे दिल के हलत में समझ सकता हूं लेकिन बेटे ये सारे पॉलिटिक्स के खेले लेकिन फादर मारियो को पॉलिटिक्स से कुछ लेना देना नहीं था हां हर अच्छा आदमी हर नेक आदमी जब बुराई के अंधरे को मिटाने क के लिए बाहर निकलता है तो बुराई के काले नाख सामने आके खड़े हो जाते हैं कि कभी ने कभी तो हमारे रास्ते से निकलेगा और यहीं फादर मारियो के साथ हुआ है लेकिन फादर मारियो ने ऐसा क्या किया था जो उन्हें ये सजा में ली आ बेटे तुम जाते हो फादर मारियो ने ड्रक्स के खिलाब पहले आवाज उठाई सलीम को पीटने से उन्हों नहीं ही बचाया इतना ही नहीं संज्यूर तुम्हारी यह पीटर की दूस्ती में बुनी का हाथ ठाए लेकिन ये उन लोगों को पसंद नहीं आ है फादर मारियो उनके धंदे में दी जवार हटा दी मैं समझ गया यह सब डेनिस परेरा का काम है मैं उन हत्यारों को सजा दिलबा करी रहूंगा नहीं संजू यह जंग होश में रहकर जीती जा सकती है जोश में नहीं तुमने खबरे तो पड़ी होगी सब एक दूसरे के उपर इल्जाम लगा रहे लेकिन इस स इसलब शहर में और हिंसा बढ़ाना होगा मैंने कुछ और प्रोग्राम बना है उन सब से निपड़ने के लिए संजू उसमें मुझे तुम्हारा साथ चाहिए वो कैसे सर स्टूर्ण्स यूनिटी तुम्हारे हाथ में है तुम यूनियन के लीडर हो पादर मारियो के खून के सिलसिले में तुमने जो स्टेट्मेंट दिये वो सब मैंने पड़े हैं तब से बेटे तुम्हारे रूप में लोगों को एक नया लीडर नजर आने लगा है और मैं कहता हूं क्यों ने इसका फाइदा उठाए जाए एक हमेले के गुजरने के बाद बाई इलेक्शन होने के बहुत चांसे से मैं मेरी पार्टी के लोगों से बोलकर तुम्हें तिकिट दिलाओंगा हां तुम जरूर जीत होगे और फिर बेटे मेरा भी तो कोई बेटा नहीं है मैं तुम्हें अपना बेटा बनाना चाहता हूं संगीता का हाथ तुम्हारे हाथ में देख कर तुम्हें थिम्हें तुम्हें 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 थुक्राइब बनाना खेंगा हूं हाई माम किसके साथ आये तुसंजो वो संगीटा के डाड़ी है यहां के एमेले अच्छा और वो तुझे छोड़ने आए हाँ माम क्या बात है आज बड़ा खुश है तू बस यूही माम यूही कि एमेले आए हाँ माम कर दोस्चा बात है इतुप कर दोड़ा है आए हाँ जाए हाँ झाल बड़ा सुब्याँ है यह हाँ झाल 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 अधु झाल फिर समस्य है पुरुषुत्तम जिसका अंत जल्द से जल्द होना चाहिए अपन हुकम करा पुरुषुत्तम संगिता की मा के गुजर जाने के बाद मैंने उसे बहुत प्यार से पाला उसके हर खुशी मैंने पूरी की राजनीती में होते हुए भी कभी उसका मैंने ख्याल नहीं छोड़ा लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं होता कि मेरी ही बेटी मेरी इच्छाओं की चीता बनाए है और पीटर उसमें आग लगा है कौन पीटर? संगिता का बॉइफ्रेंड मेरा दामाद बनने के सपने देख रहा है संगिता उसे के साथ बाहर गई है क्या संगिता भी उससे प्यार? अरे वहीं तो मुश्किल है तोनों बहुत करीब आ रहे और ये मुझे बिलकुल पसंद नहीं दोनों के विवाह का बंधन मेरी सीएम की कुरसी तक पहुचने के पहले कहीं मेरे कले का फंदा न बन जाए तादा साइब मैं समझा नहीं अरे मराठी हिंदु भी मेरी तरफ है वो सब नाराज हो जाएंगे कल कहेंगे शेशांकालेकर की बेटी दूसरे धरम में उसने दे दी पूरशोत्तम हमने ता लोग नैशनल इंटेग्रेशन की बाते हम जरूर करते हैं इंटरकांस मेरेज की बाते हम जरूर करते हैं देश की हालत को देखते हुए अरे पन आतू नामाला अस थोड़ च οποट जब सब एक हो जाएगी तो हमारा क्या होगा इसलिए पुर्शुत्तम जनता को अपने हाथ का खिलवना बनाए रखना जरूरी है ताकि सत्ता हमारे हाथ में रहे इससे एक फाइदा होगा क्रिश्चन्स आपके फेवर में आ जाएंगे पुर्शुत्तम तु राजनीती नहीं जानता सव क्रिश्चनों को अपनी तरफ करके हजार हिंदुों को अपने से दूर करना ये तो पागलपन होगा या जन्मा तरी सिये मोने ची आश्या बाढगाला नकू पुर्शुत्तम पीटर रुकावट है मेरे लिए रुकावट को मैं रुकूंगा कैसे अपने हुकम करा तो उसे हमेशा के लिए सुला दूगा समा ये सुहाना हो समा ये सुहाना अकिली तुम हो अकिली हम है कोई किसी का दिवाना कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है समा ये सुहाना अकिली तुम हो अकिली हम है की जाया चाहत का मौसम महकता महकता ये मस्ती का आलम बहकता बहकता चाहत का मौसम महकता महकता ये मस्ती का आलम बहकता बहकता आसमा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है कोई उसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है सजाई है हमने फापों की महत हमें मिल गई है सजाई है हमने खौबं की महत हमें मिल गई है मुहबत की मनजिल समा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है कोई किसी का दिवाना हो हो कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है समा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है समा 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 कर दो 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 कर कर दो! कि कि उस घजुव चील इस चत्राव का कि जस व66 कि जस भील कि जस यस उस जस ढुवड हे जड, कि जस चत्राव자리, झाह! ude! पिरा! र Mommy मिला मिला lucky तो तुम सच नहीं बोलोगे मैंने जो कुछ भी कहा सच कहा मैंने पीटर का खूल नहीं किया वो मेरा दोस्त था तुम जूट बोल रहे हो मैं तुम्हारे मुझसे निकलवा कर ही रहूं का कि पीटर का मर्डर तुने ही किया मैंने पीटर का खूल नहीं किया मैंने तही किया पीटर का खूल साइब तो कब बात रहो आपके साथ बस गुड मानिक साइब गुड मानिक डेविड संजु कुछ बोला वो कुछ नहीं बोला सर वो बार बार एक ही बात बोल रहा है कि पीटर की आवाज सुनकर वो बीच की तरफ भागा था वो सच बोलता है बट हूँ वांस देट डेविड यही तो अपना चांस है कालेकर को और उसके पारटी को लोगों के सामने नीचा दिखाने का पुट फिंगर इन इस थ्रोट और उससे उगलवाओ के कालेकर ने उससे पीटर को मारने के लिए भीजा था क्योंकि कालेकर के बेटी से पीटर का वास्ता था पुट प्रिशर ओने उसके माँ का उसके मदर और सिस्टर का प्रिशर डालो उसके माइंड के उपर वह simplify läuft का व़स्जीव का मत सब लोग कानून कार रिवाहि अर्चन पिदा कर रहे हो नहीं चाहिए आपका यह अंधा कानून, जो एक दोस को दोस के कतल में फास दे। मैं कहता हूँ, संजीव कामत अगर बेगुना है, तो उसे छोड़ दिया जाएगा। कब छोड़ दिया जाएगा। हम सब जानते हैं उसे अंदर के तोचर किया जा रहा है। हम लोग भूख हर्ताल करेंगे। जी हाँ सर, हम सब स्टूडन्स ने अपने देश के नेताओं से यही सिखा है, कि जब अपनी बात मनवानी हो, तो हर्ताल करो, भूख हर्ताल करो, धर्ना धरो, चाहे इससे देश का नुक्सान ही क्यो नहों। तो धर्ना आज से और अभी से हम लोग करने जा रहे है। धर्ना शुरू। क्या होए, संगीता? टादी ने संजीव की जमानत दे दी है। संगीता, अंदर चले, जमानत की कारवाई करनी है। हाँ. जाओ, संगीता, हम सब संजीव को जल्दी देखना चाहते है। संजीव कैसी हो तुम? मैं ठीक हूँ. डादी ने तुम्हारी जमानत करा ली है। मैं तुम्हारे डादी और तुम्हारा एइसान मंद हूँ. मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि एक ही रात में क्या-क्या हो जाएगा। पीरर सिर्फ तुम्हारा दोस्त था लेकिन मेरे लिए है। मैं उसके जितना करीब थी और अब अब वो संगीता, मैं तुमसे कुछ कंफेस करना चाहता हूँ. शायद जिन्दकी फिर मौका दे ना दे. किनी कमजोर लमों में? मैंने तुम्हारे सपने देगे थे. तुम्हें पानी की तमन्ना की थी. आज जब पीटर नहीं रहा, ये पाप मेरे हिर्दे को चलनी की दे रहा है. तुम्हारा और पीटर करिष्टा जानते हुए भी. मैंने तुमसे प्यार करने का पाप किया है? नहीं संजीव, प्यार कभी पाप नहीं होता. प्यार हमेशा बवित्र होता है. जहां मैं पीटर को दिल और जान से प्यार करती थी, वहीं तुम्हारे लिए मेरे दिल में एक प्यार बरी इज़त थी, और वो इज़त इस इज़ार से और बढ़ गई है. संगीता मेरे दिल से बोज अट गया. मैं तुम्हें यकीन दे राता हूं. आजाद होते ही, मैं पीटर के कातिल को हजारों में ढूम निकालूंगा. उसके कातिल का चहरा आज भी मेरी आंखों के सामने घूम रहा है. अब वो ज्यादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा. नहीं संजीव, जजबातों को विवेक पर हावी मत होने दो, हमें कॉलेज को उन दरिंदों से आजाद कराना है, जो पीटर के कातिल है. पीटर का फ्यूनरल कब है? कल. मैं पीटर के फ्यूनरल में जाना चाहता हूं. जरूर संजीव. नमस्कर दादा साहिब. अरे आओ पुरसुत्तम आओ. बेटो. क्या समाचाल लाए हो? पीटर की मौत में आग पर तेल छिड़का, और आपकी जमानत में उसे हवा देदी. लेकिन. लेकिन क्या? इससे डैनिस परेरा के केम्प को बहुत फाइदा होगा दादा साहिब. फाइदे कि वो सोचते हैं पुरसुत्तम जिनने नुक्सान का डर होता है. यह राजनीती है. तुम देखना? हम ऐसी चाल चलेंगे कि डैनिस परेरा को चक्कर आ जाएगा. कैसी चलताता साहिब? मैं तुझे समझाता हूँ. कल पीटर का फिर नरण है. संजीव वहाँ जाने वाला है. तुम अपने आदमियों से संजीव पर पत्थरों की बारिश करवा दो. लेकिन संजीव को तो आप अपना दमाद बनाना चाती थे. कभी किसी नेता ने मतलब निकल जाने के बाद अपने वादे पूरे किये हैं? वह भी एक चाल थी. संजीव को अपनी तरफ लाने की. यह भी एक चाल है. दोग समझेंगे कि डेनिस परेरा ने ही संजीव पर पत्थर फिकवाए. टेंशन और बढ़ जाएगा. मान गए दादा साइब, आप बहुत दूर की सोचते हैं. यह तो कोई बेवकुब भी सोच सकता है. तो दूसरा सीएम लाया जाएगा. और वो दूसरा सीएम मैं. मैं. इसलिए पुर्शतम जितने दंगे फसाद बढ़ेंगे, उतनी सीएम की कुरसी मेरे पास आएगी. तो फिर देखिए दादा साहिब की फिनरल में क्या होता है? तो ऴदेण बेषक, चाह कर खूसरा स्पितना थाओ आएगादादी रें गपासा सा थे स्क Truth. क्या है, प्यूत मैं, ए्युट्ट जूसरा सबस्त matéri. जह क 00 tem थेंगे आएगा. झाल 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 झाल